Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
यूनान के करीब खुले समंदर में गिरकर तबाह होने वाले Canadian फौजी हेलीकॉप्टर की तलाश का काम ख़त्म कर दिया गया। मॉन्ट्रियल में एशियन बाशिंदों को नस्ल परस्ती का सामना, सिटी काउंसिल से अहम मुतालबा कर दिया। मॉन्ट्रियल के मेयर ने वफाकी और सूबाई हुकूमतों से मदद का मुतालबा किया है ताकि बजट में तवाज़ुन बरकरार रखा जा सके। शहर को बजट में 500 मिलियन डॉलर की कमी का सामना है। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव का सिलसिला जारी। मुतासर होने वाले अफराद की तादाद तिरानवे हज़ार पचासी हो गई। अमरीका की तमाम पचास रियासतों में मुजाहरे भरपूर कुव्वत से जारी हैं। वाइट हाउस के बाहर मुजाहिरीन जमा हो गए। ट्रंप की सिक्योरिटी बढ़ा दी गई। निसर्ग तूफान भारतीय रियासत महाराष्ट्र से टकरा गया। निज़ाम ज़िंदगी बुरी तरह मुतासर। एक लाख से ज़्यादा अफराद महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिए गए। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद पैंसठ लाख छियासी हज़ार पाँच सौ पचासी हो चुकी है, जबकि इससे हलाकतें तीन लाख अट्ठासी हज़ार तीन सौ चौदह हो गईं। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ। Canadian बहरिया के कमांडर का कहना है कि मिलिट्री हेलीकॉप्टर की तलाश का काम ख़त्म कर दिया गया है। गुज़िश्ता हफ्ते एक अमरीकी बहरी जहाज़ हादसे के मकाम पर पहुंचा था और इस पर मौजूद टीमों ने हेलीकॉप्टर की तलाश के काम में हिस्सा लिया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
गुज़िश्ता माह यूनान के करीब खुले समंदर में गिरकर तबाह होने वाले Canadian फौजी हेलीकॉप्टर की तलाश का काम खत्म कर दिया गया। Canadian बहरिया के कमांडर का कहना है कि मिलिट्री हेलीकॉप्टर की तलाश का काम खत्म कर दिया गया है। गुज़िश्ता हफ्ते एक अमरीकी बहरी जहाज़ हादसे के मुकाम पर पहुंचा था और इस पर मौजूद टीमों ने हेलीकॉप्टर की तलाश के काम में हिस्सा लिया। इस मिशन के दौरान हेलीकॉप्टर के बाज़ हिस्से और इंसानी बाक़ियात मिली हैं। हेलीकॉप्टर का कोई भी हिस्सा सलामत नहीं मिला। हेलीकॉप्टर का मलबा खुले समंदर में 260 मीटर लंबाई और 230 मीटर चौड़े इलाके में फैला हुआ था। उन्होंने कहा कि हादसे की तहकीकात के लिए तबाहशुदा हेलीकॉप्टर के जो हिस्से दरकार थे वो मिल चुके हैं, ताहम बाकी मलबा समंदर में ही मौजूद है। उन्होंने कहा कि हेलीकॉप्टर के बड़े हिस्सों को निकालना बहुत दुश्वार था क्योंकि वो समंदर बहुत गहरा है और ये मलबा तीन हज़ार मीटर गहराई में है और इसकी तहकीकात में भी कोई ज़रूरत नहीं, इसलिए इस मलबे को नहीं निकाला गया। उन्होंने कहा कि हमें हादसे के मुकाम से इंसानी बाकियात भी मिली हैं, ताहम ये नहीं कहा जा सकता कि हमें तमाम लापता फौजी अहलकारों की बाकियात मिल गई हैं क्योंकि अब तक किसी की शनाख्त नहीं की जा सकी। समंदर से मिलने वाली इंसानी बाकियात कनाडा वापस लाई जाएंगी और फॉरेंसिक लैब से उनकी शनाख्त करवाई जाएगी। जिन अहलकारों की बाकियात की शनाख्त होगी उनके अहल खाना को इतला पहले की जाएगी, उसके बाद ये इतला अवामुन्नास तक पहुँचाई जाएंगी।
मॉन्ट्रियल के मुख्तलिफ ग्रुप्स शहर से एशियन मॉन्ट्रियलर्स के ख़िलाफ़ नफ़रत अंगेज़ कार्रवाई की बाज़ाब्ता मजम्मत करने का मुतालबा कर रहे हैं। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
बहुत से ग्रुप मॉन्ट्रियल से एशियन नस्ल परस्ती के खिलाफ मजम्मत करने का मुतालबा कर रहे हैं। Centre of Research Action on Race Relations Montreal के दूसरे ग्रुप शहर से एशियंस मॉन्ट्रियालर्स के खिलाफ नफरत अंगेज कार्रवाइयों की बाज़ाब्ता मजम्मत करने का मुतालबा कर रहे हैं। ये करारदाद C R A R R के जरिए तैयार की गई और जुम्मे को आज़ाद सिटी काउंसलर मार्वन रूट्रेंट्स ने पेश की, जिसमें शहर से मुत्तफ़िका तौर पर और भरपूर तरीके से मुख्तलिफ एशियन नस्ल के मॉन्ट्रियाल्स के खिलाफ नफरत अंगेजी, इम्तियाजी सलूक और तशद्दुद की मुख्तलिफ कार्रवाइयों की मजम्मत करने का मुतालबा किया गया है। ये तहरीक जिसे मैकगिल और कॉनकोर्डिया यूनिवर्सिटी के तलबा यूनियंस और मुकामी एशियाई कम्युनिटी ग्रुपों की भी हिमायत हासिल है, इस पर मॉन्ट्रियालर्स की सिटी काउंसिल में पंद्रह जून को वोटिंग होगी। C R A R R के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ने कहा कि उन्हें उम्मीद है कि सिटी काउंसिल मुत्तफ़िका तौर पर इस तहरीक को मंजूर करेगी।
मॉन्ट्रियल के मेयर सूबाई और वफाकी हुकूमतों से मुतालबा कर रही हैं कि वो 500 मिलियन डॉलर के खसारे को पूरा करने में मदद करें। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
मॉन्ट्रियल की मेयर ने वफाकी और सूबाई हुकूमतों से मदद का मुतालबा किया है ताकि बजट में तवाज़ुन बरकरार रखा जा सके।
I get my coffee two blocks that way.
शहर को बजट में 500 मिलियन डॉलर की कमी का सामना है।
Livingston. Tout le monde.
शहर के मुख्तलिफ कारोबार कोरोना वायरस के सबब किए जाने वाले लॉकडाउन से बुरी तरह मुतासिर हुए हैं, जो मदद के लिए शहरी हुकूमत की तरफ देख रहे हैं।
Professeur d'université, des petites compagnies du Québécois préférés. Il y a les légumes, la ferme de l'île de Montréal. And then um, what I like
प्लोंत ने कहा है कि उनकी इंतजामिया ने भूखों को खाना खिलाने, प्रॉपर्टी टैक्स की अदायगी मुलतवी करने और रिहाइश के बहरान से निमटने के लिए जो कुछ कर सकती थी वो किया है। अब वो सूबाई और वफाकी हुकूमतों से मुतालबा कर रही हैं कि वो 500 मिलियन डॉलर के खसारे को पूरा करने में मदद करें, क्योंकि ऐसे वक्त में जब लोग घरों से काम कर रहे हैं, शहर के ट्रांजिट जारी रखने की जिद्दोजहद की जा रही है।
I get my coffee two blocks that way.
कनाडा में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद सात हज़ार चार सौ अट्ठानवे तक जा पहुँची है। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव का सिलसिला जारी है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वाले अफराद की तादाद तिरानवे हजार पिचासी हो गई। आखिरी इत्तलात के मुताबिक मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद सात हजार चार सौ अट्ठानवे तक जा पहुंची है।
Wanting to help and coming together as a whole really makes, you know, you feel like you're doing something.
क्यूबिक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ है, ताहम वहां अब कोरोना वायरस के केसेस में कमी आने लगी है। गुज़िश्ता चौबीस घंटों के दौरान सूबे भर में कोरोना वायरस के दो सौ इक्यानवे नए केसेस सामने आने के बाद मजमूई केसेस की तादाद इक्यावन हजार आठ सौ चौरासी हो गई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद चार हजार सात सौ चौरानवे तक पहुंच चुकी है। ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस से उनतीस हजार सैंतालीस अफराद मुतासिर हुए हैं, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद दो हजार तीन सौ बारह है।
ऑन्टेरियो असेंबली की जानिब से हंगामी हालत 30 जून तक बढ़ाने का कानून पास हो गया है, जिसके बाद ऑन्टेरियो में पाँच से ज़ायद अफराद के इज्तिमा पर पाबंदी बरकरार रहेगी। अल्बर्टा में सात हज़ार छिहत्तर अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि एक सौ पैंतालीस अफराद कोरोना वायरस के बायस हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में अब तक छब्बीस सौ एक अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक सौ छियासठ है।
अमरीकी सदर जो सियाफाम शहरी के कत्ल पर एहतजाज करने वालों को बार बार फौज तैनात करने की धमकियां दे रहे थे, अब यू टर्न लेते हुए कहा है कि जॉर्ज के साथ जो हुआ वो एक खौफनाक वाकया था, ऐसा कभी नहीं होना चाहिए था। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
अमेरिका की तमाम 50 रियासतों में मुजाहरे भरपूर कुव्वत से जारी हैं। व्हाइट हाउस के बाहर मुजाहिरीन जमा हो गए, ट्रंप की सिक्योरिटी बढ़ा दी गई। तफसीलात के मुताबिक अमेरिका में पुलिस के हाथों सियाह फाम शहरी की हलाकत के बाद पुरतशद्दुद मुजाहरे रुकने का नाम नहीं ले रहे, बल्कि उसका दायरा यूरोपीय ममालिक तक भी फैल गया है और इसकी शिद्दत में कमी नहीं आई। इस वक्त भी अमरीका की तमाम पचास रियासतों में मुजाहरे भरपूर कुव्वत से जारी हैं। अमरीकी सदर जो सियाह फाम शहरी के कत्ल पर एहतजाज करने वालों को बार बार फौज तैनात करने की धमकियां दे रहे थे, अब यू टर्न लेते हुए कहा है कि जॉर्ज के साथ जो हुआ वो एक खौफनाक वाकया था, ऐसा कभी नहीं होना चाहिए था। अमरीकी वज़ीर दिफा मार्क एस्पर का कहना है कि मुजाहिरीन के खिलाफ ताकत के इस्तेमाल की कोई ज़रूरत नहीं, सड़कों पर फौजों को इस्तेमाल नहीं करना चाहता। मुजाहरों में सियाह फामों के साथ सफ़ेद फाम भी बड़ी तादाद में शिरकत करके उनसे इजहार यकजहती कर रहे हैं। लॉस एंजलिस में तारीखी मुजाहरा किया गया, जिसमें लाखों अफराद ने शाहराहों पर एहतजाजी मार्च करके हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। इसके अलावा व्हाइट हाउस के बाहर मुजाहिरीन जमा होना शुरू हो गए, जिसके बाद मज़कूरा इमारत और वहाँ के मकीनों की सिक्योरिटी बढ़ा दी गई। Police secretariat services, national guards, F B I के अहलकारों को व्हाइट हाउस के अतराफ तैनात कर दिया गया। दूसरी जानिब वाशिंगटन में कर्फ्यू का वक्त तब्दील कर दिया गया है। वाशिंगटन में गुज़िश्ता रोज़ मुजाहिरीन ने कर्फ्यू के अहकामात पर अमल नहीं किया था और कर्फ्यू कवानीन की खिलाफ वर्जी के साथ साथ ज़बरदस्त मुजाहरे भी किए। इसके अलावा अमरीका में सियाह फाम शहरी जॉर्ज फ्लाइड की हलाकत के मामले में बरतरफ तमाम पुलिस अहलकारों के खिलाफ नई दिफात आयद की गई हैं। अदालती दस्तावेजात के मुताबिक पुलिस अहलकार डेरेक शोविन के खिलाफ सेकेंडरी डिग्री कत्ल का मुकदमा दर्ज किया गया है। इसी के साथ साथ बाकी पुलिस अहलकारों पर भी इस कत्ल में मदद करने और कत्ल की हौसला अफजाई करने का इल्ज़ाम आयद किया गया है।
भारत में निसर्गा तूफान रियासत महाराष्ट्र के साहिली इलाके रायगढ़ से टकरा गया। 120 से 140 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवा के साथ तेज बारिश हुई। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
भारत में निसर्गा तूफान रियासत महाराष्ट्र के साहिली इलाके रायगढ़ से टकरा गया। 120 से 140 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से हवा के साथ तेज़ बारिश हुई। तेज़ हवाओं के बायस घरों की छतें उड़ गईं और मवासिलाती निज़ाम दरहम बरहम हो गया, जबकि रेलवे और फ्लाइट ऑपरेशन मुतासर हुआ। साहिली इलाकों से एक लाख से ज़ायद अफराद महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिए गए। रियासत महाराष्ट्र के साहिली इलाके में तूफान के ज़ेर असर तूफानी हवाओं के साथ तेज़ बारिश हो रही है, जबकि मुंबई के अलावा थाने, पालघर, रायगढ़, रत्नागिरी और सिंधुदुर्ग अजला में भी अलर्ट जारी कर दिया गया है। महाराष्ट्र और गुजरात में नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स की तैंतालीस टीमें तैनात कर दी गई हैं, जबकि मुंबई में आवाम को छह से सात घंटे घरों में रहने की हिदायत की गई हैं। रेलवे ने ट्रेनें रीशेड्यूल्ड और स्पेशल ट्रेनों को डाइवर्ट कर दिया है, जबकि मुंबई एयरपोर्ट पर ऑपरेशन मुतासर है और आज सिर्फ उन्नीस परवाजें उड़ेंगी।
मूजी कोरोना वायरस के मरीजों और इससे अमवात में दुनिया भर में रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा है। ये वबा कहीं तो शिद्दत इख्तियार कर गई है और कहीं इसका जोर टूट गया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
मूजी कोरोना वायरस के मरीजों और उससे अमवात में दुनिया भर में रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा है। ये वबा कहीं तो शिद्दत इख्तियार कर गई है और कहीं उसका जोर टूट चुका है या किसी मुल्क में उसके असरात ना होने के बराबर हैं। आखिरी इत्तलात के मुताबिक दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद पैंसठ लाख छियासी हज़ार पाँच सौ पचासी हो चुकी है, जबकि इससे हलाकतें तीन लाख अट्ठासी हज़ार तीन सौ चौदह हो गईं। अमरीका ताहाल कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासरा मुल्क है, जहां न सिर्फ कोरोना मरीज बल्कि उससे हलाकतें भी अब तक दुनिया के तमाम ममालिक में सबसे ज़्यादा हैं। अमरीका में कोरोना वायरस से अब तक एक लाख नौ हज़ार एक सौ छियालीस अफराद मौत के मुँह में पहुँच चुके हैं, जबकि उससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद उन्नीस लाख दो हज़ार तीन सौ हो चुकी है। कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से ममालिक की फहरिस्त में ब्राज़ील दूसरे नंबर पर पहुंच गया है, जहां कोरोना के मरीजों की तादाद पाँच लाख चौरासी हज़ार पाँच सौ बासठ तक जा पहुंची है, जबकि ये वायरस बत्तीस हज़ार पाँच सौ अड़सठ जिंदगियां निकल चुका है। कोरोना वायरस से रूस में कुल अमवात पाँच हज़ार दो सौ पंद्रह हो गईं, जबकि उसके मरीजों की तादाद चार लाख बत्तीस हज़ार दो सौ सतहत्तर हो चुकी है। स्पेन में कोरोना के अब तक दो लाख सतासी हज़ार चार सौ छः मुसद्दिका मुतासरीन सामने आए हैं, जबकि इस वबा से अमवात सत्ताईस हज़ार एक सौ अट्ठाईस हो चुकी है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
YouTube पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।